दोस्तों, पतियों को है जो तलाक का केस फ़ाइल करने का सही तरीका पता ही नहीं है। बिना वजह है जो तलाक का केस फ़ाइल कर देते हैं, जबकि उनको है जो उस सिचुएशन के अंदर है जो तलाक का केस बिल्कुल भी फ़ाइल नहीं करना चाहिए। यहाँ पे वो क्या करते हैं कि गलत आधार है जो तलाक का चुन लेते हैं और अंत में परिणाम क्या आता है कि उनको है जो तलाक मिलता ही नहीं है। तो यहाँ पे दो आधार मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। इनके अंदर जाके और पति को है जो कभी भी तलाक का केस है जो फ़ाइल नहीं करना है, नहीं तो है जो पति का बहुत बड़ा नुकसान है जो हो जाएगा। विद जजमेंट बताऊँगा, यानी कि इसके साथ में एक जजमेंट भी बताऊँगा जिसके अंदर है जो पति को एक बहुत बड़ा नुकसान है जो झेलना पड़ा गलत आधार चुन के तलाक का केस फ़ाइल करने से। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके फ़ायदे का है, इसलिए आपको अंत तक वीडियो को देखना है, तभी है जो पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना advocate Jitendra और आज यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूं कि जब पति पत्नी का डिस्प्यूट होता है और पत्नी जब पति से अलग होती है, पति का जब उस पत्नी के साथ में रहना पॉसिबल नहीं होता है, पति अगर पहले भी करते हैं उस पत्नी से म्यूचुअल डाइवोर्स की, तो यहाँ पे पत्नी अगर म्यूचुअल डाइवोर्स के लिए तैयार नहीं होती है तो यहाँ पे पति को अगर मजबूरन तलाक लेना ही पड़ रहा है तो भी क्या है कि पति के पास में मजबूत ग्राउंड नहीं होते हैं तलाक का केस फाइल करने की, और वो क्या करते हैं कि जल्दबाजी में किसी एडवोकेट के पास में जाते हैं, उनसे पूछते हैं कि सर इस इस तरीके का मैटर है और यहाँ पे मैं है जो पत्नी से तलाक लेना चाहता हूँ। अब वो वकील साहब, वो एडवोकेट साहब क्या करते हैं कि गलत आधार है जो उस तलाक के केस के अंदर रख देते हैं। जैसे स्पेशली आधार आजकल चलते हैं मेंटल क्रूएल्टी का, क्रूएल्टी का, और दूसरा होता है डिजर्शन का। तो इन आधार से जब तलाक का केस फाइल किया जाता है तो क्या परिणाम आता है, देखो इस मामले के अकॉर्डिंग मैं आपको समझा देता हूँ इस मामले के अंदर क्या होता है। दो कपल की शादी सन 2013 के अंदर होती है और पति के द्वारा कंटेस्टेड डाइवोर्स यानी कि एक तरफा तलाक के लिए अप्लाई किया जाता है 2017 के अंदर, और पति के द्वारा है जो डाइवोर्स के केस के अंदर दो ग्राउंड रखे जाते हैं, एक तो होता है क्रूएल्टी, दूसरा होता है डिजर्शन। पति का यह कहना होता है कि मेरी गैर मौजूदगी में मेरी पत्नी है जो मेरे परिवारजनों, मेरे माता पिता के साथ में जो अभद्र व्यवहार बना के रखती थी, गाली गलौज करती थी, धमकियां देती थी, मार पिटाई तक है जो करती थी, और अंत में उसने क्या किया 2015 के अंदर मेरे घर को है जो बिना किसी कारण के छोड़ के चली गई मेरी गैर मौजूदगी में, और मैं है जो उसको लाने रखने के लिए तमाम कोशिश किया, फिर भी है जो नहीं आई। तो इस आधार से है जो पत्नी ने मेरे साथ, मेरे परिवारजनों के साथ, मेरे माता पिता के साथ में है जो क्रुएल्टी की है, साथ में इतना टाइम हो चुका है, यानी कि डिजर्शन भी है जो यहाँ पे हो चुका है, तो इन आधार से है जो मुझे डाइवोर्स चाहिए। अब यहाँ पे पत्नी के द्वारा क्या किया जाता है, इस डाइवोर्स के केस के अंदर एच एम सेक्शन 24 का एप्लीकेशन लगाया जाता है और पत्नी की डिमांड होती है समय यानी कि खुद का और अपने बच्चे के लिए है जो मेंटेनेंस लेने का।
पत्नी का ये कहना होता है कि पति खुद गलत है, पति के परिवार वाले खुद गलत है। पति और पति के परिवार वालों ने है जो हमारे साथ में गलत किया है, वो है जो हमारे साथ में लड़ाई झगड़ा करते थे, मार पिटाई करते थे और उन्होंने ही है जो हमें घर से बाहर निकाला है और निकालने के बाद में है जो कभी भी हमें लेने के लिए है जो नहीं आए हैं, तो इस आधार से है जो हमें मेंटेनेंस चाहिए। अब यहाँ पे कोर्ट के द्वारा है जो पत्नी और उस बच्ची को है जो फायदा मिल जाता है, यानी कि पत्नी का तो है जो पाँच हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से मेंटेनेंस बन जाता है और बच्ची के लिए है जो दो हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से है जो मेंटेनेंस बन जाता है। पर यहाँ पे है जो आगे जाके पति का डाइवोर्स भी हो जाता है फैमिली कोर्ट से। अब आगे क्या करती है कि पत्नी इसकी अपील डालती है ऊपर वाले कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर जाती है और वहाँ पे है जो पत्नी के द्वारा बात रखी जाती है। फिर हाई कोर्ट के द्वारा भी है जो मामले को गहराई से देखा जाता है और ये क्लियर किया जाता है कि पति के द्वारा जो ये डाइवोर्स केस के अंदर ग्राउंड रखा है क्रुएल्टी का, तो पति है जो इस क्रुएल्टी को बिल्कुल भी साबित नहीं कर रहे हैं कि पति के साथ में, पति के परिवारजनों के साथ में है जो पत्नी ने ऐसा किया है, यानी कि पति के पास में है जो ऐसे कोई भी एविडेंस वगैरह है जो नहीं है, तो इस आधार से है जो क्रुएल्टी के ग्राउंड है जो फेल होता है। दूसरा यहाँ पे जो पति डिजर्शन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे है जो पति ने पत्नी के अलग होने के बाद में ऐसी कोई भी कोशिश नहीं की है उसको लाने रखने के लिए, तो यहाँ पे है जो डिजर्शन का ग्राउंड भी है जो नहीं बन रहा है। तो इन दो आधारों को है जो पति हाई कोर्ट के अंदर साबित नहीं कर पाते हैं, इस वजह से है जो पति का डाइवोर्स केस है जो खारिज हो जाता है, यानी कि पति को है जो डाइवोर्स नहीं मिलता है हाई कोर्ट से, उल्टा है जो पत्नी को ही फायदा मिल जाता है, यानी कि वो मेंटेनेंस बढ़ के और तीस हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से है जो हो जाता है पत्नी साइड का, पत्नी बच्ची यानी कि इन सभी के लिए। तो इस तरीके से है जो पत्नी को उल्टा है जो फायदा मिलता है। तो इससे जानकारी आपके क्या समझ में आई? इससे ये समझ में आई होगी कि अगर आपके पास में इन दो ग्राउंड के अगर मजबूत एविडेंस है ही नहीं, यानी कि क्रुएल्टी आप साबित नहीं कर सकते, डिजर्शन आप साबित नहीं कर सकते, तो आपको है जो कंटेस्टेड डाइवोर्स के लिए अप्लाई करना ही नहीं है। अगर आपके पास में मजबूत ग्राउंड है, अगर आपको एडवोकेट अच्छे मिलते हैं, तभी है जो आपको अप्लाई करना है, अन्यथा है जो नहीं करना है। तो इस तरीके से है जो आपको नुकसान हो सकता है, यानी कि आप तो है जो अपना फ़ायदा लेने के लिए चलते हैं, डाइवोर्स का केस फाइल करते हैं, पर ऐसे कमज़ोर केसों के अंदर है जो पत्नी खुद मेंटेनेंस की डिमांड करके पत्नी है जो फ़ायदा उठा लेती है और पति का है जो यहाँ पे नुकसान हो जाता है। तो जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर भी करिए जो और लोगों तक जानकारी पहुँच सके। तो इस जजमेंट का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।